हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम इन दो कलरों की ऊन से और नीडल ली है यहाँ पर हमने टेन नंबर। इससे बहुत ही सुंदर हम एक नीटिंग डिजाइन बनाएँगे। इस डिजाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, जैकेट में, cardigan में, कैप, सॉक्स किसी में भी डालिए, सभी में डाल के रेडीमेड से सुंदर डिजाइन बनता हुआ आएगा। तो जितना डिजाइन देखने में सुंदर है उतना ही बनाने में आसान डिजाइन है। तो चलिए सीख लेते हैं कि ये डिजाइन हमने किस तरह से इसको बना के और कंप्लीट किया है। तो इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने सिंगल धागे से सिर्फ यहाँ पर 19 फंदे डाले हैं। 19 फंदे डाल के हम इस डिजाइन को बनाएँगे। तो आप नीचे कोई भी बॉर्डर बनाइए, बॉर्डर बनाने के बाद यहाँ से हम डिजाइन की पहली सिलाई बनाएँगे और सीधी सिलाई बनाएँगे। पहली सिलाई में ही हम यहाँ पर बॉर्डर बना के सेकंड कलर लगा के इस तरह से सेकंड कलर लगा के पूरी सिलाई को हम यहाँ पर सीधे साइड से उल्टा उल्टा बनाते हुए हम कंप्लीट करेंगे। सिर्फ सीधे और उल्टे फंदों का ही डिजाइन है और बनने के बाद बिल्कुल रेडीमेड से भी सुंदर डिजाइन बन के आएगा। लास्ट के फंदे को सीधा बनाएँगे। तो ये डिजाइन की हमने यहाँ पर देखिए पहली सिलाई को सीधी साइड से यहाँ पर देखिए उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट किया है। डिजाइन की पहली सिलाई बॉर्डर बनाने के बाद ये उल्टी उल्टी मैंने बना के कंप्लीट की है। डिजाइन की दूसरी सिलाई, दूसरी सिलाई उल्टी साइड से हम यहाँ पर देखिए सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। दूसरी सिलाई को उल्टी साइड से सीधा सीधा बनाएँगे। अब आ गए हैं डिजाइन की तीसरी सिलाई और यहाँ पर सीधी सिलाई। तीसरी सिलाई को हमने यहाँ पर पहली सिलाई की तरह ही पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बना लेना, तो मैं उल्टा उल्टा बुन लेती हूँ। तो ये तीसरी सिलाई को हमने सीधी साइड से उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट किया। डिजाइन की चौथी सिलाई यहाँ पर और उल्टी सिलाई, इसको फिर से हमने दूसरी सिलाई की तरह ही सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट करना है।
पूरी रो को हम यहाँ पर सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। चौथी सिलाई उल्टी सिलाई। अब आ गए हैं डिजाइन की पांचवी सिलाई, यहाँ पर और सीधी सिलाई। पांचवी सिलाई को हमने यहाँ पर धागा चेंज करना है। यहाँ से हम देखिए जो ये नीचे वाइट कलर यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, जहाँ से हमने ये पहली सिलाई बनाई थी, इसमें हम यहाँ पर ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा पहले हम यहाँ पर ये सीधा बना लेंगे, यहाँ से इसमें से। इस तरह से। यहाँ से हमने सीधा फंदा बनाया और इस फंदे को हम यहाँ पर रखेंगे। अब हमने क्या करना है, इस वाइट वाले को और इसको दोनों फंदों को हमने, क्योंकि ये वाइट वाला फंदा बढ़ गया है इसलिए हमने यहाँ पर दोनों फंदों को अब सीधा बनाएंगे इस तरह से। आगे बीच में हमने ये देखिए एक दो तीन चार और पांच, पांच फंदे हमने ये बीच में सीधे बनाए। फिर से जो ये वाइट वाला फंदा यहाँ से ये वाला, इसमें से नीडल डालेंगे और एक फंदा फिर से सीधा बनाएंगे और इस फंदे को यहाँ पर ऐसे डाल के पलट के सीधा करके और दो फंदों का इकट्ठा एक फंदा फिर से सीधा बनाएंगे इस तरह से। आगे फिर से पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार और पांच। फिर से जो इसके नीचे से ये, ये वाइट वाला फंदा जो दिखाई दे रहा है, इसमें नीडल डालेंगे और एक फंदा यहाँ से ऐसे सीधा बनाएंगे और इस फंदे को ऐसे पलट के सीधा कर लेंगे और अब दो फंदों का इकट्ठा एक फंदा ऐसे बनाएंगे। आगे फिर से ये एक दो तीन चार और ये पांच, पांच फंदे फिर से। अब जो ये वाइट वाला फंदा यहाँ से, यहाँ से एक फंदा लेंगे सीधा इस तरह बनाएंगे और इसको पलट के यहाँ पर रखेंगे और अब इन दो फंदों का इकट्ठा एक फंदा सीधा बनाएंगे। तो ये यहाँ पर पांचवी सिलाई हमने सीधी साइड से बनाते हुए यहाँ पर कंप्लीट की। अब हमने क्या करना है, डिजाइन की छठी सिलाई उल्टी सिलाई, छठी सिलाई को अब की बार हमने यहाँ पर उल्टा उल्टा बनाना है। तो मैं पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बना लेती हूँ। तो ये छठी सिलाई को हमने उल्टी साइड से अब की बार उल्टा उल्टा बनाया इस तरह से। डिजाइन की सातवीं सिलाई यहाँ पर सीधी सिलाई, सातवीं सिलाई को हमने यहाँ पर वाइट कलर से सीधा सीधा बनाना है। तो मैं सीधा सीधा सातवीं सिलाई बना लेती हूँ। तो ये सातवीं सिलाई को हमने सीधी साइड से सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर लिया। डिजाइन की आठवीं सिलाई उल्टी सिलाई, आठवीं सिलाई को हम पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा ही बनाएंगे। तो मैं उल्टा उल्टा बना लेती हूँ आठवीं सिलाई को। तो ये देखिए आठवीं सिलाई को उल्टी साइड से उल्टा उल्टा बना के हमने कंप्लीट कर लिया। डिजाइन की नौवीं सिलाई, नौवीं सिलाई को फिर से जैसे पहली सिलाई बनाई थी हमने यहाँ से, अब यहाँ पर डिजाइन रिपीट होगा, ये वाला डिजाइन यहाँ पर आएगा, ये वाला यहाँ पर, क्योंकि ये डिब्बी बड़ी है तो यहाँ पर अब की बार छोटी डिब्बी आएगी, इसके बीचों बीच में यहाँ पर ये वाला डिजाइन आएगा। तो यहाँ पर देखिए नौवीं सिलाई, नौवीं सिलाई को हम पहली सिलाई की तरह ही सेकंड कलर लगा के और पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बनाते हुए हम कंप्लीट करेंगे। तो मैं ये नौवीं सिलाई को उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। ये नौवीं सिलाई को उल्टा उल्टा बनाते हुए हमने कंप्लीट कर लिया है। डिजाइन की दसवीं सिलाई, दसवीं सिलाई को हम यहाँ पर पूरी सिलाई को ऐसे सीधा सीधा ही बनाएंगे। सेम दूसरी सिलाई की तरह ही इसे हम सीधा सीधा दसवीं सिलाई को बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। सिलाई को हमने सीधा सीधा बना के कंप्लीट किया। डिजाइन की ग्यारहवीं सिलाई सीधी सिलाई, ग्यारहवीं सिलाई को हमने यहाँ पर देखिए पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा ही बनाते हुए कंप्लीट करना है। तो मैं पूरी ग्यारहवीं सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बनाते हुए इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। ग्यारहवीं सिलाई को सीधी साइड से उल्टा उल्टा हमने बनाते हुए कंप्लीट किया। डिजाइन की बारहवीं सिलाई, बारहवीं सिलाई को हम पूरी सिलाई को ऐसे उल्टी साइड से सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो मैं सीधा सीधा इस तरह से कंप्लीट कर लेती हूँ।
तो ये यहाँ पर देखिए बारहवीं सिलाई को भी मैंने सीधा सीधा बनाते हुए उल्टी साइड से कंप्लीट कर लिया है। डिजाइन की तेरहवीं सिलाई, तेरहवीं सिलाई में अब यहाँ पर हम डिजाइन किस तरह से बनाएंगे। पहली सिलाई में मैंने यहाँ स्टार्टिंग से वाइट कलर लगा के तब मैंने इस डिजाइन को बना था, तो यहाँ से फंदा उठा के अब की बार हम पहले यहाँ पर देखिए वाइट कलर से तीन फंदे पहले सीधे बनाएंगे, तीन फंदे पहले सीधे बनाए। अब यहाँ पर इस फंदे के नीचे से जो ये वाला, ये वाला वाइट कलर है, इसके अंदर से हम ऐसे नीडल डालेंगे, एक फंदा सीधा बना के यहाँ डालेंगे। तो अब इन दो फंदों का एक इकट्ठा सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब यहाँ पर देखिए पांच फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पांच। पांच फंदे सीधे बनाए। अब जो ये छठा फंदा आएगा फिर से वाइट में नीडल डालेंगे और सीधा बना के और इसको यहाँ पर डालेंगे पलट के और दो का एक करेंगे। फिर से पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे। फिर से इसमें यहाँ पर हम नीडल डालेंगे इस तरह से वाइट वाले फंदे में, फिर से एक सीधा फंदा यहाँ लेके आएंगे, इसको पलट के सीधा करेंगे, फिर से दो का एक, लास्ट के तीन फंदे फिर से सीधे बनाएंगे। तो ये तेरहवीं सिलाई में देखिए डिजाइन हमारा ये वाला बीच में आ गया है, डिजाइन हमारा शिफ्ट हो गया है। डिजाइन की अब चौदहवीं सिलाई, लास्ट सिलाई और उल्टी सिलाई, इसे हमने अब फिर से हमने पूरी रो को उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करना है इस तरह से। तो ये चौदह सिलाई जो कंप्लीट हो चुकी है। डिजाइन की पंद्रहवीं सिलाई, पंद्रहवीं सिलाई को सीधी साइड से सीधा बनाएंगे, सोलहवीं सिलाई को उल्टी साइड से उल्टा बनाएंगे। तो सोलह सिलाई इस तरह से कंप्लीट करने के बाद सत्रहवीं सिलाई फिर से हम पहली सिलाई की तरह ही बनाएंगे। तो ये यहाँ पर अब हमने गैप करना, दो सिलाई बन चुकी है सीधी सीधे सीधे की, इस तरह से दो और बना के फिर हमने यहाँ से पहली सिलाई फिर से शुरू करनी है। तो इसी डिजाइन को अगर मैं थोड़ा सा बड़े में दिखाती हूँ आपको कि फाइनल लुक डिजाइन का किस तरह से बनता हुआ आएगा। तो ये देखिए यहाँ पर थोड़ा सा बड़े में डिज़ाइन का फाइनल लुक कुछ इस तरह से हमारा बनता हुआ आया। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। अगर आपने मेरा डिज़ाइन पसंद आए, बताने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलती हूँ फ्रेंड्स अगली नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तो बने रहे इसी तरह से आप हमारे चैनल के साथ।